हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। देखिए, subordinate clause तीन प्रकार की होती है, नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब। इनमें स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, बहुत छोटा सा वीडियो है, आपका पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आप केवल इसको एक बार देख लीजिए, आपको कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले देख लो कि सेंटेंस और क्लॉज क्या होता है। सेंटेंस क्या है? A combination of word that make complete sense, यानी शब्दों का एक ऐसा समूह जिसका कंप्लीट सेंस हो, यानी पूर्ण अर्थ देता हो। जैसे Ravi plays cricket, Ravi cricket खेलता है, अपने आप में कंप्लीट है, पूर्ण है, कुछ शब्दों का समूह है जिसमें एक सब्जेक्ट होता है और एक प्रेडिकेट होता है। नेक्स्ट क्लॉज क्या है? जिसमें एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब होती है। जैसे ये सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट के साथ जो वर्ब आती है उसे हम फाइनाइट वर्ब कहते हैं। तो एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब हो तो उसे हम क्या कहेंगे? क्लॉज कहेंगे। क्लियर है? तो ये एक सेंटेंस का पार्ट होता है क्लॉज। क्लॉज क्या है? एक सेंटेंस का पार्ट होता है। जैसे he was absent because he was ill. देखिए क्लॉज क्या था? जिसमें एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब हो। क्लियर है? तो एक क्लॉज ये हो गया, एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब, तो एक क्लॉज ये हो गया। कंप्लीट मिलाकर के ये क्या बन गया? सेंटेंस बन गया। अब एक चीज और मैं आपको बता दूं कि हर सेंटेंस एक क्लॉज होता है, क्योंकि क्लॉज सेंटेंस में एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब तो होगी ही। क्लियर है? लेकिन प्रत्येक क्लॉज सेंटेंस नहीं होता है। क्यों? क्योंकि क्लॉज में सब्जेक्ट वर्ब तो होगा, लेकिन ये नहीं है कि वो कंप्लीट सेंस दे या ना दे। अगर कंप्लीट सेंस देता है तो वो सेंटेंस हो सकता है, नहीं देता है तो नहीं होगा। अब देखते हैं हम noun clause. Noun clause में देखिए, I feel that it is true, मुझे लगता है कि ये सच है। आप कैसे पहचानोगे? देखिए वर्ब के साथ वाट लगाकर प्रश्न कीजिए। I feel, verb है या फील? I feel, मैं फील करता हूं। मैं क्या फील करता हूं? That it is true, कि ये सच है। तो वर्ब से वाट लगाकर प्रश्न करने पर जो आंसर आता है वही हमारा noun clause कहलाता है। वही हमारा क्या है? नाउन है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये क्लॉज क्यों है? क्योंकि इसमें एक सब्जेक्ट है और एक वर्ब है, इसलिए हो गया noun clause. Clear? Tell me where he lives, बताओ मुझे वह कहाँ रहता है। तो टेल मी यानी बताओ मुझे, तो मुझे क्या बताओ कि वेयर he lives, what लगाकर प्रश्न करो, वेयर he lives, ये इसका आंसर आएगा। तो ये हो गई हमारी noun clause. क्लियर है? Next adjective clause. देखिए adjective clause रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होते हैं।
The girl who is playing is my sister, जो लड़की खेल रही है वो मेरी बहन है। ये हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है, इससे शुरू हो रहा है। देखिए यहाँ पे एक नाउन जरूर दिया होगा, गर्ल, इसकी बात हो रही है, और एडजेक्टिव का मतलब ही क्या होता है, किसी नाउन की विशेषता बताना। तो इस गर्ल को मॉडिफाई कर रहा है कि who is playing, जो खेल रही है उसके बारे में बता रहा है। और ये जो है हमारा क्लॉज adjective clause हो गया। क्लॉज क्यों है? क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है। क्लियर है? और इसकी ये विशेषता बता रहा है तो एडजेक्टिव था, लेकिन क्लॉज क्यों, सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन है तो क्लॉज हो गया। Who is playing, जो खेल रही है। ठीक है, तो adjective clause क्या करती है, किसी नाउन की विशेषता बताती है। Clear. The laptop which is on the table is mine, जो लैपटॉप टेबल पर है वो मेरा है। रिलेटिव प्रोनाउन है विच, किसकी बात हो रही है, ये नाउन है। लैपटॉप की इसकी विशेषता बताई जा रही है, इसको मॉडिफाई, इसको क्वालिफाई किया जा रहा है कि which is on the table, जो टेबल पर है। तो ये हमारा हो गया adjective clause. ठीक है, ये इसकी विशेषता बताने वाला एडजेक्टिव हो गया। अब देखिए कई सारे वर्ड है, तो क्लॉज क्यों हुआ, क्योंकि इसमें एक सब्जेक्ट भी है एक वर्ब भी है। क्लियर। अब आप यहाँ पे देखिए, यदि आपको किसी प्रकार की दिक्कत आई है noun clause और adjective clause में, तो इस एग्जाम्पल को समझ लीजिए। I know where she lives, मैं जानता हूँ वह कहाँ रहती है। तो देखिए यहाँ पे आप क्या लगाकर प्रश्न करोगे वर्ब से कि मैं क्या जानता हूँ, तो आंसर आएगा वेयर she lives, वह कहाँ रहती है। तो ये हमारी noun clause है। और देखिए नाउन का कार्य कर रही है। अब क्लॉज क्यों है, क्योंकि यहाँ एक सब्जेक्ट भी है और एक वर्ब भी है, तो सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन है जो नाउन का कार्य कर रहा है, तो ये noun clause हो गया। क्लियर है। adjective clause में क्या होता है कि कोई नाउन दी हुई होगी आपको, क्योंकि विशेषता किसकी बताई जाती है, नाउन की बताई जाती है। नाउन को मॉडिफाई किया जाता है, क्वालिफाई किया जाता है। I know the place where she lives, मैं उस जगह को जानता हूँ जहां वह रहती है। तो यहाँ इस प्लेस के बारे में बताया जा रहा है, इस जगह के बारे में क्या, कि वेयर she lives, कि वह कहाँ रहती है। तो ये नाउन जो है इसकी नाउन की विशेषता बता रहा है, तो नाउन की विशेषता बताने वाले को क्या कहेंगे, एडजेक्टिव। लेकिन ये एडजेक्टिव देखिए कई शब्दों का कॉम्बिनेशन है जिसमें एक सब्जेक्ट भी है एक वर्ब भी है, तो ये क्या कहलाएगी, क्लॉज कहलाएगी। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया। अब देखिए adverb clause क्या होती है। देखिए एडवर्ब का कार्य क्या होता है, किसी वर्ब को क्वालिफाई करना। वैसे तो ये एडजेक्टिव और एडवर्ब को भी क्वालिफाई करती है, लेकिन सामान्यतः किसी वर्ब को क्वालिफाई करना। I get up before the sun rises, मैं उठता हूँ सूर्य उदय से पहले, यानी मैं सूर्य उदय से पहले उठता हूँ। तो यहाँ पे I get up यानी वर्ब जो है इसको क्वालिफाई किया जा रहा है इस पार्ट के द्वारा, पूरे के पूरे पार्ट के द्वारा। तो देखिए वर्ब को क्वालिफाई करने वाले को हम क्या कहते हैं, एडवर्ब है। लेकिन यहाँ कोई एक शब्द नहीं है, यहाँ कई शब्दों का समूह है जिसमें एक सब्जेक्ट भी है और एक वर्ब भी है। तो सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन है और किसी वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये हमारा हो जाएगा adverb clause. ठीक है, जो स्टार्ट हो रहा है किससे, बिफोर से। बिफोर क्या है, एक सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसलिए हम इसको subordinate clause भी कहते हैं। तो मैं सूर्य उदय से पहले उठता हूं, बात समझ में आ गई।
नेक्स्ट देखिए, he will do as you tell him, वह वैसा ही करेगा जैसा तुम उसे कहोगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ वर्ब की विशेषता बताई जा रही है, वर्ब को क्वालिफाई किया जा रहा है इसके द्वारा कि ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो गया और ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए एडवर्ब है। कई शब्दों का समूह है जिसमें सब्जेक्ट भी है वर्ब भी है, तो adverb clause हो गया। क्लियर है? पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर ले। हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, देखते रहे आपका अपना चैनल SR JAJORIYA. धन्यवाद।